हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं चैनल पर राज कॉमिक्स की भोकाल की अग्निपथ श्रृंखला का भाग एक, जिसका नाम है मृत्युरथी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अंतर्द्वंद और धिक्कार कॉमिक्स में भोकाल जो है वो अपने अस्तित्व की खोज में लगा हुआ था। अगर आप लोगों ने अंतर्द्वंद और धिक्कार ना पढ़ी हो तो चैनल पे वो दोनों कॉमिक्स अपलोड हैं और आपको भोकाल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो मृत्युरथी पढ़ने से पहले आप लोग अंतर्द्वंद और धिक्कार ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि ये उसके आगे की कहानी है जिसमें भोकाल अपने अस्तित्व की खोज कर रहा है। जब भोकाल अपने अस्तित्व की खोज कर रहा था तभी युगम ने सर्वनायक प्रतियोगिताओं के लिए भोकाल को युगम क्षेत्र में बुला लिया था, जिसकी वजह से उसके अस्तित्व की खोज बीच में ही छूट गई थी। तो बेसिकली मृत्युरथी की जो कहानी है वो सर्वनायक प्रतियोगिता के समापन के बाद की कहानी है। मतलब सर्वनायक प्रतियोगिता जब ख़त्म हो गई उसके बाद की कहानी है। अब आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि सर्वनायक प्रतियोगिता तो अभी चल रही है, तो आप लोग ये मान के चलें कि सर्वनायक प्रतियोगिता ख़त्म हो चुकी है और भोकाल वापस लौट आया है और अपने अस्तित्व की खोज में दोबारा जुट गया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अग्निपथ श्रृंखला का भाग एक, मृत्युरथी। संजय गुप्ता पेश करते हैं मृत्युरथी अग्निपथ श्रृंखला भाग एक। परिकल्पना संजय गुप्ता, लेखक नितिन मिश्रा, चित्रांकन ललित ललित सिंह, रंग सज्जा भक्त रंजन, शब्द सज्जा गौरव गंगेले, मंदार गंगेले, डिजाइन मंदार गंगेले, मुखपृष्ठ ललित सिंह, चित्र और भक्त रंजन रंग, संपादक संजय गुप्ता। शक्ति अत्यंत चंचल होती है, बिल्कुल किसी अभूतपूर्व किंतु चरित्रहीन नारी के समान, जिसे पाने वाला स्वयं पर गौरवान्वित हुए नहीं थकता कि वह कितना सौभाग्यशाली है, जिसका संसार की सबसे ऊंची शय पर अधिकार है, परंतु बेचारा नहीं जानता कि शक्ति की प्रवृत्ति समय के अनुरूप पहले से अधिक सामर्थ्यवान धारक को हस्तांतरित होने को होती है। समय और सामर्थ्य का पलड़ा जिसकी ओर झुका, शक्ति लुढ़कती हुई उसकी गोद में आ गिरेगी। और मेरी नीति ये कहती है कि समय और सामर्थ्य का पलड़ा जब आपकी तरफ झुका हुआ हो, तब अपने अलावा हर संभावित सामर्थ्यवान को शक्तिवान बनने से पूर्व ही कुचल दो। जरा विचार करो महाबली, यदि ऐसा हो कि इस संपूर्ण ब्रह्मांड में भोकाल शक्ति जैसी विशिष्ट शक्ति को धारण करने योग्य मात्र एक ही प्राणी जीवित हो, तो भला फिर वह चंचल चरित्रहीन उद्दंड शक्ति चाह कर भी किसी और के साथ नहीं जा सकती।
काल का आह्वान करने वाली पवित्र भोकाल शक्ति के विषय में अपशब्दों का प्रयोग करने वालों से धारण करने योग्य कदापि नहीं हो सकता फूचांग। यदि शक्ति योग्यता देखकर मिलती तो संसार से कभी रामराज्य न जाता। पांडवों को पांडवों को वनवास और दुर्योधन को हस्तिनापुर न मिलता। योग्यता और सामर्थ्य के द्वंद्व में जीत सदैव सामर्थ्य की होती है। परंतु तू चिंतित ना हो भोकाल, तू आश्वस्त होकर मर जा। तेरी शक्ति को अपनी बंधवा दासी बनाकर रखेगा महाबली फूचांग। इसका ऐसा भोग करेगा जैसा तूने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। देखना चाहोगे महाबली? नहीं भी चाहो तो भी देखना तो पड़ेगा कि जब सामर्थ्यवान शक्ति को शोषित करता है तो कैसा संहार मचता है। भोकाल। ज्ञानवाणी समाप्त हुई। अगला जन्म लेकर आना, तब गुरु दक्षिणा लूँगा तुमसे। तब तक तो फूचांग और उसके अनुयायी ब्रह्मांड बदल चुके होंगे। काली कंठी गजोख, द्विदैत्य, मकरीच, कर्कशूल और वनरीच, समय आ गया है कि संसार तुम सबके पराक्रम से परिचित हो और इसका आरंभ विकासनगर राज्य से होगा। जम्बूद्वीप के सबसे विशाल व महत्वपूर्ण राज्य विकासनगर में अब तुम्हारा वर्चस्व स्थापित होगा। कुरुक्षेत्र के महायुद्ध के पश्चात सैकड़ों वर्ष युद्ध की विभीषिका झेलने में निकल गए। समय के साथ सब कुछ बदला और साथ ही बदला है ये विशाल भूखंड जो अब विकास नगर के नाम से जाना जाता है। और जब भी यह विशाल राज्य इस पृथ्वीलोक की और अब भी यह विशाल राज्य इस पृथ्वीलोक की सबसे महत्वपूर्ण गतिविधियों का केंद्र बिंदु है। जो विकास नगर पर राज करेगा समझो वह सारे संसार पर राज करेगा। और विकास नगर पर राज हमारा है, यानी महाबली फूचांग का। अपने राजा को अपने राज को सुचारू ढंग से चलाने हेतु हम विकास नगर को पांच महाप्रदेशों में बांट रहे हैं। अग्निखंड, भूखंड, नभखंड, नीरखंड और वायुखंड। इन पांचों महाप्रदेशों की बागडोर होगी हमारे उन पांच विशेष दासों के हाथों में, जिनके गले में पड़े पट्टे खींचकर उन्हें अपनी मर्जी से चलाना हमें आता है। जाओ दासों, आने वाले युद्ध के लिए खुद को तैयार करो। तुम तीनों सही समय की प्रतीक्षा करो साथियों, प्रतीक्षा अधिक लंबी नहीं होगी। यह नहीं हो सकता। मेरी आंखें पहचानने में धोखा नहीं खा सकती। ये तो विकास नगर है। ऐसा कैसे हो सकता है? विकास नगर को तो सप्त काल स्याही स्याहिकाओं ने नष्ट कर दिया था। संपूर्ण विकास नगर निर्जन भूखंड बनकर रह गया था। परंतु यहाँ तो प्रजा सुखी और संपन्न है, जैसे इस राज्य ने कभी कोई आपदा देखी ही ना हो। कदाचित मुझे कोई संभ्रम हुआ है। यह विकासनगर जैसा कोई अन्य राज्य है। इस दुविधा का निवारण करने का एक ही मार्ग है, मुझे किसी से पूछना होगा। सुनो बालिके, इस राज्य को किस नाम से पुकारा जाता है? हे पथिक, तुम कौन हो और किस राज्य से आए हो जो विकासनगर जैसे महान राज्य का नाम तक नहीं जानते?
अयोध्या और हस्तिनापुर के पश्चात यदि किसी महान राज्य का नाम लिया जाता है तो वह है विकासनगर। विकासनगर एक विशाल राज्य है। इसमें पांच महाप्रदेश हैं, जिनमें सैकड़ों कस्बे हैं। तुम अभी जहां हो वह महाप्रदेश अग्निखंड के नाम से जाना जाता है। विकासनगर? ये विकासनगर ही है? विकासनगर राज्य के विषय में ये बच्ची जो कुछ भी बता रही है वह सब कुछ मैं भी जानता हूँ, परंतु इन पांच महाप्रदेशों के विषय में मैंने कभी क्यों नहीं सुना? विकासनगर तो विशाल अखंड राज्य था। किस सोच में पड़ गए पथिक? तुम कौन हो? तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम आलोक भोकाल है। बड़ा ही विचित्र नाम है तुम्हारा पथिक, मैंने तो ऐसा नाम कभी नहीं सुना। विकासनगर छोड़कर अज्ञात आयाम गए हुए मुझे काफ़ी समय बीत चुका था। ऐसा हो सकता है कि इस बालिका ने मेरा नाम ना सुना हो। आवश्यक तो नहीं कि विकासनगर जैसे विशाल राज्य का बच्चा बच्चा उसके रक्षक के नाम से परिचित हो। विकासनगर के सम्राट का नाम क्या है? हे प्रभु, जाने कहाँ से आया ये भोला पथिक जो विकासनगर के चक्रवर्ती सम्राट का नाम भी नहीं जानता, जिनके नाम का डंका तीनों लोकों में बसता है। विकासनगर राज्य के महान सम्राट हैं महाबली फूचांग। क्या? सुनो भैया, क्या तुम मुझे पहचानते हो? क्यों भाई, प्रातःकाली सोमरस सेवन कर लिया है क्या? तुम कौन से देव देव पुरुष हो जो मैं तुम्हें पहचानूंगा? सम्मोहन सम्राट शूतान, महाबली अतिक्रूर, पराक्रमी तुरीन, इन विकासनगर के रक्षकों तो रक्षकों को तो तुम लोगों में से कोई ना कोई ज़रूर जानता होगा। ये कैसे कपोल कल्पित नाम सुना रहा है? कौन है ये लोग? इसकी मानसिक अवस्था ठीक नहीं लगती मुझे। हे प्रभु श्री राम, ये कैसी लीला है? मेरी तो तर्क शक्ति ही जवाब दे गई है। विनिष्ट किया हुआ विकासनगर संपन्न नजर आ रहा है। विकासनगर सम्राट के रूप में लोग उस नीच फूचांग का नाम ले रहे हैं। विकासनगर के रक्षकों के विषय में किसी को कुछ याद नहीं, जैसे कि हमारा हमारे कोई अस्तित्व थे ही नहीं। जो बात मुझे सबसे अधिक विचलित कर रही है वह यह है कि निर्वाणायाम यंत्र मुझे यहाँ क्यों लेकर आया। पिछले लंबे समय में घटित हुई घटनाएं मुझे उलझन में डाल रही हैं। मैं तो अपने पिता युद्धेष्ट वीर की तलाश में शवमित्र के साथ निकला था। नरक आयाम में नरक के शैतान का वध करने के पश्चात पिता की तलाश में अगले पड़ाव पर पहुंचने के स्थान पर मैं जा पहुंचा। युगम क्षेत्र में समय के प्रतिपालक युगम, युग, युगम के समक्ष जो करवा रहा था, पूर्व काल और पश्चात काल के महानायकों के मध्य सर्वनायक प्रतियोगिता, जहां मेरा सामना पश्चात काल के सर्वश्रेष्ठ महानायक नागराज से हुआ। युगम की कूटनीति के परिणाम स्वरूप सर्वनायक प्रतियोगिताओं के जो अकल्पनीय व अप्रत्याशित परिणाम आए, उनके फलस्वरूप यह संपूर्ण प्रकरण ही समय धारा में तटस्थ हो गया। इसके पश्चात तो युगम के कथानुसार मुझे पुनः उस स्थान पर पहुंच जाना चाहिए था जहां से और जिस पल मुझे सर्वनायक प्रतियोगिता के लिए उठाया गया था, परंतु ये मैं जाने कहाँ पहुंचा। क्या इस स्थान का मेरे पिता की तलाश से कोई प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष संबंध है? बचाओ, बचाओ! अरे ये सहायता हेतु कौन पुकार रहा है?
सप्तकाल स्यायिकाओं, युद्धेष्ट वीर की तलाश व भोकाल के सर्वनायक प्रतियोगिता में शामिल होने की घटनाओं के बारे में विस्तार से जानने के लिए पढ़ें धिक्कार, अंतर्द्वंद व युगांधर, जो कि तीनों कॉमिक्स चैनल पे अपलोड हैं और आपको प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएंगी। पुकार किसी स्त्री की है, लगता है कोई स्त्री संकट में है, मुझे उसकी सहायता करनी होगी। हा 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 हा। क्यों कंठ को कष्ट दे रही हो मेरी कोकिला? यह संपूर्ण दंड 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 कारण वन रीछ का अधिकार क्षेत्र है। इस जंगल का मैं ही सम्राट हूँ। यहाँ कोई ना आएगा तेरी रक्षा करने, न मानव, न देव दानव, न यक्ष राक्षस, न किन्नर, न गंधर्व। बचाओ, कोई रक्षा करो। यह तो कोई असुर लगता है जो इस अबला को अपहृत करके ले जा रहा है। तूने जितने भी नाम लिए असुर, उनमें तू परामानव को जोड़ना भूल गया। यदि तो इस वन का सम्राट है तो सम्राट के समान आचरण कर। सम्राट का धर्म अपने शरण में आई प्राणी की रक्षा करना है, उसका शोषण करना नहीं। कन्या को स्वतंत्र कर और अपने कुकृत्य की क्षमा मांग। तू <laughs> एक और भोकाल आ गया बलि का बकरा बनने। इतनी जल्दी आ जाएगा ये नहीं सोचा था। बजरंग बली कृपा करें, मेरे अस्तित्व को जानने वाला कोई तो मिला, एक असुर ही सही, परंतु एक और एक और भोकाल से इसका क्या तात्पर्य है? कहीं ये कपटी असुर मुझे अपने वाक जाल में फांसने का प्रयत्न तो नहीं कर रहा? तूने तो मुझे घोर दुविधा में डाल दिया। शत्रु वध भी आवश्यक है और कन्या हरण भी। समझ नहीं आ रहा किसका लोभ त्यागूं। तेरी दुविधा मैं दूर मैं दूर किए देता हूं। भोकाल जो खो जो खुद दुविधाओं के सागर में डूब रहा हो वह किसी की दुविधा क्या दूर करेगा। दंड कारण मेरा सागर है। भोकाल, तुझे लील जाएगा ये। विकास नगर के लोग मुझे नहीं जानते, परंतु यह सर ऐसे बात कर रहा है जैसे मुझसे परिचित हो, जबकि मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा। यह वनरीछ अवश्य इस दंड कारण का वनयक्ष है, इसलिए यह वृक्ष इसके आदेश मान रहा है। वन वृक्ष वनयक्ष अत्यंत शक्तिशाली होते हैं और अपने क्षेत्र पर इनका अधिकार देवताओं के समान होता है, परंतु वनयक्ष बेवजह अपने क्षेत्र से निकलकर लोगों को नहीं उठाते। यह वनयक्ष अवश्य किसी अन्य के आदेशों पर कार्य कर रहा है। सर्वप्रथम इसके बंधनों से स्वतंत्र होने की व्यवस्था करनी होगी। तत्पश्चात यह निर्धारित होगा कि इसका हश्र भी इसके सेवकों के समान करना है या नहीं। क्षमा करना वृक्षराज, अकारण वन संपदा को हानि पहुंचाना मुझे पसंद नहीं, परंतु विवश हूँ। तू पहला नहीं जो पंख फड़फड़ाता यहाँ अपनी मृत्यु की पुकार सुनता चला आया। क्या तुझे लगता है कि तू विशिष्ट है? तू कुछ ऐसा कर रहा है जो पहले नहीं किया गया। तू अन्य भोकालों से अग्रणी है। पहेलियां ना बुझा वनरीछ, साफ साफ कह, अन्य भोकालों से तेरा क्या तात्पर्य है?
समय अपने उत्तर सदैव घटनाक्रमों के माध्यम से देता है भोकाल। जब तुझे बंधक बनाकर ले जाया जाएगा तब अपने अंतिम क्षणों में तुझे तेरे समस्त प्रश्नों के उत्तर प्राप्त हो जाएँगे। यक्ष अत्यंत बुद्धिमान और बलशाली होते हैं ऐसा मैंने सुना था, परंतु तेरी बुद्धि पर दंभ व दुराचार की उल्कावृष्टि हुई प्रतीत होती है। उल्कावृष्टि तो तुझ पर होगी रे मूर्ख, अपने अंत को अधिक कष्टप्रद ना बना, आत्मसमर्पण कर दे। तेरी धमकी भी याचना समान प्रतीत हो रही है यक्ष, है भुजाओं में बल तो समर्पण करवा ले। ये भोकाल विशिष्ट है, इसकी शक्तियाँ विशिष्ट हैं। जैसे समस्त रत्नों में हीरक को श्रेष्ठ माना जाता है, वैसे ही समस्त भोकाल शक्तियों में इसकी भोकाल शक्ति श्रेष्ठ व सर्वोत्तम है। इसके गुण और भोकाल शक्ति की आभा इससे वैसे ही प्रस्फुटित हो रही है जैसे सर्वश्रेष्ठ हीरक से उसकी कांति। फिर विलंब कैसा महाबली, हमें इसी की तो प्रतीक्षा थी। प्रतीक्षा भी एक प्रकार की साधना होती है देवी, जिसे अधिक उतावलापन भंग कर सकता है। भोकाल शक्ति अब सबसे योग्य हाथों में है, अर्थात हमारे। इसकी भोकाल शक्ति भी जल्द ही हमारी अथाह भोकाल शक्ति में सम्मिलित हो जाएगी, परंतु उससे पूर्व इसे हमारा एक और कार्य सिद्ध करना है और उसके लिए इसे बंधक बनाना आवश्यक है। परंतु कैसे? वनरीछ के वश का नहीं है यह कार्य। जानता हूँ, इसलिए तो मैंने उन्हें भेजा है जिनके वश का ये कार्य है। व्यक्ति को अपने शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी करते समय सदैव यह विचार करना चाहिए कि यदि उसके समस्त शत्रु सम्मिलित हो गए तो वह उनका सामना किस प्रकार करेगा। जरा देखो तो इस नीच कपटी को, हमें देखकर कैसे इसके नेत्र चौड़े हो गए। अचंबा को देखकर अचंभित हो गया क्या भोकाल। <laughs> हमारे पिताश्री के पालित पुत्र, अंततः तू अपने वास्तविक स्थान पर आ गया, हमारे कदमों में। वज्रकली, धूम्रकाल, अचंबा, तुम तीनों जीवित कैसे हो सकते हो? तुम तीनों को, तुम तीनों तो महागुरु भोकाल के हाथों मारे गए थे। अपने पिता के हाथों, जिनकी भोकाल शक्ति के हम वास्तविक उत्तराधिकारी थे, और उसका कारण भी तू था नीच। योग्यता वंशावली से नहीं, पराक्रम से निर्धारित होती है। यदि योग्य हो तो सिद्ध करो अपने पराक्रम से। पराक्रमी अवसर घाती नहीं होते। युद्ध सदैव पराक्रम से नहीं जीते जाते। रणनीति और कूटनीति भी पराक्रम जितनी ही आवश्यक है। और नीति कहती है कि शत्रु को खत्म करने के लिए जो करो सब सही है। ये मैं नहीं कह रहा, श्री कृष्ण ने गीता में कहा है। गीता का उपदेश सबके लिए एक समान है भोकाल, तेरे लिए भी और हमारे लिए भी। योद्धा कितना ही पराक्रमी सही, प्रत्येक दिवस इस योद्धा के लिए एक समान नहीं होता। आज तेरा दिन नहीं है पराक्रमी। भोकाल और उसके शत्रुओं के द्वंद्व ने उस कन्या को प्राण रक्षा का अवसर दे दिया। तू कहाँ थी हिरण्याक्षी? तुझे वन में ढूंढ ढूंढ कर पूरा कबीला थक गया। वह नीच यक्ष वनरीछ मेरा हरण कर ले गया था। मेरा हर्ष भी उन सभी कन्याओं जैसा होता जिनका हरण वह पहले कर चुका है, परंतु तभी मेरी रक्षा करने देवदूत बनकर जाने कहाँ से अवतरित हुआ वह अद्भुत युवक। ऐसा अलौकिक तेज था उसके ललाट पर, ऐसा शौर्य पराक्रम, कौंधती बिजली के समान उसकी तलवार, निर्बाध वायु वेग के समान लहराते उसके विशाल पंख, वाकई कोई देवदूत था वह। ऐसा अद्भुत पराक्रमी और अलौकिक शक्तिधारक शूरवीर कोई मानव नहीं हो सकता।
देव भी देखकर जिसका पराक्रम दें अपना शीश नवाए, काल भंवर में फंसकर जगत दिया जिसे भुलाए। कर्तव्य पथ की पुकार जब जब उसे बुलाए, कर काल का आह्वान धर्म रक्षा को महाबली भोकाल आए। कहत शव मित्र सुनो भाई साधो, धर्म रक्षा को महाबली भोकाल आए। आखिरकार युगम क्षेत्र और पश्चात काल से निकलकर वह यहाँ आ गया। उसे अंदेशा भी नहीं यहाँ क्या हो रहा है। हमें उसके ही आने की प्रतीक्षा थी। उसे वस्तु स्थिति से अवगत कराना होगा। सही समय आने पर साथियों, अपने अस्त्र शस्त्र मंत्र तंत्र साध लो। फ़िलहाल अग्निखंड की ओर कूच करने का समय आ गया है। किसी भी युद्ध को जीतने के लिए शरीर और मस्तिष्क का एकाग्रचित होकर एक साथ कार्य करना आवश्यक है। मेरे दिमाग में मची उथल पुथल मेरी एकाग्रता भंग कर रही है। महागुरु की संतानें इतनी योग्य तो है नहीं, है ही कि इस अवसर को अपने हाथ से ना जाने दें। दूसरे इन्होंने गीता उपदेश देकर मेरा कार्य सरल कर दिया। इस युद्ध को जीतने के लिए सिर्फ़ पराक्रम नहीं, कूटनीति का भी प्रयोग करना होगा। जो कहती है कि अभी इन्हें अपनी विजयश्री का उत्सव मना लेने देना, मना लेने देना चाहिए। शान, ज्ञान और नीति यदि शत्रु से भी प्राप्त हो रहे हों तो उन्हें ग्रहण करना श्रेयस्कर है। इस प्रकार मुझे वनरीच के अन्य भोकालों वाले कथन की प्रामाणिकता तक पहुँचने का मार्ग मिल जाएगा। परंतु यह विकासनगर का कौन सा राज्य है जिसकी भूमि सूर्य के प्रचंड ताप से अंगारों के समान धधक रही है? आओ महाबली, यह अग्निखंड है, विकासनगर के पाँच महाप्रदेशों में से एक की राजधानी। इसके बारे में तो उस बालिका ने भी बताया था मुझे। मैंने कभी इस प्रदेश और राजधानी का नाम नहीं सुना। यहाँ तुम्हारा ऐसा स्वागत होगा कि तुमने कल्पना भी न की होगी। सुनो सुनो सुनो, सर्वधारण सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि दंड कारण अधिपति महाबली वनरीच एक दुर्दांत अपराधी और वांछित राष्ट्रद्रोही को बंदी बनाकर ला रहे हैं। मारो मारो राष्ट्रद्रोही को मारो, हाँ हाँ मारो राष्ट्रद्रोही को दंड दो। ये एक ऐसा विकास नगर है, क्या ये कोई माया है या फिर दुस्वप्न, जहाँ रक्षक को जंजीरों में जकड़ कर उस पर पत्थर बरसाए जाएँ और भक्षक पर पुष्प वर्षा हो? वह मेरा विकास नगर नहीं हो सकता। कैसा है ये अग्निखंड? कौन है इस अग्निखंड का अधिपति? महाबली अग्निश। तो ये है अग्निखंड का अधिपति। अग्निश, तुम अग्निखंड के अधिपति हो, ये कैसी माया है? पिछली बार जब तुम मुझसे मिले थे तब तुमने सहायिकाओं द्वारा विकास नगर की बर्बादी का उत्तरदायी मुझे ठहराया था। स्वघोषित विकास नगर रक्षक आज उसी विकास नगर के टुकड़े टुकड़े कर अधिपति बना बैठा है। तुम्हें देखने के पश्चात मेरे लिए यह आंकलन करना सरल है कि अन्य चौखंडों के अधिपति कौन होंगे। तुम पाँच भ्राताओं ने मिलकर अखंड विकास नगर को विभाजित कर डाला। तड़प और तड़प और बिलक भोकाल, तेरी ये तड़प बहुत भली मालूम दे रही है मुझे।
अभी भोकाल शक्ति का आह्वान करके तुझे तड़प का असल एहसास कराता हूँ। भो मैं इतना अशक्त कैसे हो गया? मुझसे भोकाल शक्ति का आह्वान नहीं किया जा रहा। अब किस बात की प्रतीक्षा है? चलो उसे स्वतंत्र कराएं। अभी नहीं, हमें रात्रि की प्रतीक्षा करनी होगी। बीच चौराहे पर शास्त्र को सलीब पर टांग दो। अगले एक दिवस तक ये नहीं यहीं टंगा रहेगा, ताकि अग्निखंड की जनता इसे अच्छे से दंडित करे। इसके बाद इसे महाबली पूचांग के पास ले जाया जाएगा। क्रमशः आगामी अंक अग्निखंड। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं इस सीरीज की अगली कॉमिक्स अग्निखंड में। तब तक के लिए धन्यवाद।